राष्टिये शैक्षिक अनुसंदान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्रवध्यूगी की संस्थान दौराप्रस्तु थे ध्वनी कारिक्रमों की शंखला क्या है हमारी चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर भूगोल शिक्षण के कारिक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तुत है उच्चतर माध्धमिक कक्षा के छात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारिक्रम NCE 8 दौरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत लूग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्शक है प्राकृतिक संसाधन सैध्धान्तिक प्रिष्ठभूमि संसाधन सुरक्षा और अपार संपदा दोनों के ही आधार हैं विशक्ति और संपदा के भी मूल हैं जिमर्मैन की ये उक्ति मानव के लिए संसाधनों के आर्थिक महत्व को अभिव्यक्त करती है विकास की प्रत्येक अवस्था में संसाधरों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है इसके बिना मानव जीवन असंभव हो जाएगा भूमि, जल और वायू के बिना हम खेती नहीं कर सकते और बिना खरिजों के उद्योग नहीं चला सकते हैं इस प्रकार विकास और संसाधन एक दूसरे पर आशरित हैं प्राकृतिक संसाधन मानव की तीन तरह से सहायता करते हैं एक तो ये विकास के लिए पदार्थ, ऊर्जा और अनुकूल दशाएं प्रदान करते हैं दूसरे इनसे परियावरण का निर्मान होता है जिसमें मनुष्य तता अन्य जीव रहते हैं वायू, जल, वन और विवध प्रकार के जीव मनुष्य के जीवन के लिए अनिवार्य हैं तीसरे संसाधन विबिन प्रकार के होते हैं इन में से कुछ समाप्य तथा कुछ असमाप्य हैं तथा कुछ नवीकरणिय और अनवीकरणिय हैं भूमी, जल, वायू के बिना कुछ भी नहीं किया जा सकता प्रारंभ में मानव संसाधनों का संग्राहक मात्र था क्योंकि तब संसाधनों की बहुलता थी और उसकी आवशक्ताएं कम थी मनिश्य प्रकृति का अंग था और तब संसाधनों पर मानव का प्रभाव बहुत ही कम पढ़ता था जैसे जैसे मानव संख्या में बढ़ोत्तरी हुई उन्हें उन्नत किस्म के औजार तथा तकनीक मिल गई संसाधनों का शोषण बढ़ने लगा अब मानव प्रकृति का शोषक बन गया आज हम जितनी भी समस्याओं का सामना कर रहे हैं उन्में से अधिक तर संसाधनों के अववईग्यानिक उपयोग का ही परिणाम है संसाधन की संकल्पना संसाधनों की प्राया पहचान मूर्थ रूप में विद्यमान प्राकृतिक पदार्थों के रूप में की जाती है संसाधन जैव भौतिक परियावरण के तत्व हैं लेकिन वे तब तक निश्क्रिय रहते हैं जब तक मानव की अवशक्ताओं को पूरा करने के लिए उनकी उपयोगिता का ज्यान नहीं हो जाता उदारण के लिए कोईला सदैव विद्यमान था लेकिन ये संसाधन तब ही बना जब मानव ने उर्जा के स्रोत के रूप में इसका उपयोग करना प्रारंभ किया परियावरण के समग्र पदार्थों के घटक प्राकरतिक संसाधन है इनमें जैव और अजैव दोनों ही प्रकार के पदार्थ सम्मिलत है प्राकरतिक संसाधनों की प्रचुरता के बावजूद प्रित्वी के पदार्थों और उर्जा के विशाल भंडार में से बहुत कम भाग ही मनुष्य के लिए उपयोगी हो सका है क्योंकि ये या तो पूरी तरह से अगम्य है या ऐसे रूप में हैं कि उनका उपयोग नहीं किया जा सकता प्रकरतिके भंडार का केवल वही भाग संसाधन बनता है जो मानव की आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए उपयोग किया जा सकता है इस प्रकार संसाधनों की ये परिभाशा दी जा सकती है कि प्राकरतिक भंडार का वो अंश संसाधन है जिसका विशिष्ट तकनीकी, आर्थिक और सामाजिक दशाओं में उपयोग किया जा सकता है वास्तव में संसाधन हमारे समाज के अपने अधक प्रयासों की देन है ये कच्चे माल तथा नए उपयोगों की खोच के द्वारा प्राप्त किये गए है इन प्रयासों की अधिक गहनता के कारण ही संसाधनों की सूची निरंतर बदलती रही है इसमें नए तत्व जोड़े जाते रहे हैं और कुछ निरस्त किये गए हैं इस प्रकार संसाधन, मानव संस्कृति और भवतिक परियावरण की अंतर क्रियाओं के द्वारा ही बनाए जाते हैं विशय वस्तो के आधार पर संसाधनों को तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है प्राकर्टिक, मानवीय तथा संस्कृतिक संसाधन मनश्य की आवशक्ताओं को पूरा करने में समर्थ जैव भवतिकी परियावरण के तत्वों को प्राकर्टिक संसाधन कहते हैं आर्थिक तंत्र के बाहर से प्राप्त होने वाले जैव और अजैव पदार्थी प्राकर्टिक संसाधन है जिने मानव अपनी आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए कच्चे माल के रूप में उपयोग करता है प्राकृतिक संसाधनों में भावतिक लक्षन जैसे भूमी, जलवायू, जल, मृदा, खानेज तथा जैविक पदार्थ जैसे वनास्पति, वन्यजीव और मत्यक्षेत्र शामिल है लोगों की संख्या और गुणवत्ता मानव संसाधनों का निर्माण करते हैं लोगों की एक निर्धारित संख्या और गुणवत्ता की घटने पर विकास की गति धीमी भी पड़ जाती है निरक्षर और कुपोशित जनसंख्या तथा विरल जनसंख्या से विकास के मार्ग में बाधाएं खड़ी हो जाती है प्राकृतिक संसाधन तब तक संसाधन नहीं बनते जब तक मानव उन्हें संसाधनों के रूप में नहीं पहचानते प्राकृतिक परिखटनाओं का संसाधनों के रूप में ज्यान, संस्कृतिक विरासत जैसे ज्यान, अनुभव, कौशल, संगठन, प्रोध्योगी की आदी पर निर्भर करता है इस प्रकार संसाधनों की एक संस्कृतिक संकल्पना भी है मनिश्यों की आवश्यक्ता और योग्यताओं के अनुसार संसाधनों का विस्तार और संकुचन होता है ये विशिष्टाएं और ख्रमताएं संस्कृति के द्वारा प्रभावित होती है संस्कृति सभी ज्यान और वस्तुओं का योग है जिने मनुश्य ने अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए उत्पन्न किया है क्या है हमारी चारों वूर प्राकृतिक संसाधन सैध्ढान तिक पिष्टभू में अभी आप सुन रहे थे ये वारता वाचक थे अमिताब वर्मा तथा नर्माण एवं प्रस्थुती वंदना अरिमर्दन